Hello everyone, welcome to all of you. This is Anju Maurya और आज का एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट आपसे डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका नाम है types of ovule based on the number of integuments. मतलब इंटेग्यूमेंट के नंबर के बेसिस पे ओव्यूल uh, कितने तरीके के होते हैं। तो देखिए, हमें पता है कि ओव्यूल क्या है। ओव्यूल को हम लोग मेगा स्पोरेंजियम के नाम से भी जानते हैं और ओव्यूल की जो लेयर्स प्रेजेंट होती हैं ओव्यूल के चारों तरफ, उसको हम इंटेग्यूमेंट कहते हैं। आगे चल के फर्टिलाइजेशन के बाद यही ओव्यूल सीड में चेंज हो जाता है और Integuments जो होते हैं वो सीड कोट में चेंज हो जाते हैं। अब हम देखेंगे कि ओव्यूल के पास कितने इंटेग्यूमेंट होते हैं। तो यहाँ पे हमने एक चार्ट बनाया हुआ है और ये जो चार्ट है Unitegmic, Bitegmic, Tritegmic और Ategmic Ovule. ट्राई है यहाँ पे, देखो टी छुप गया है। देखिए, ओव्यूल जिसके पास केवल एक इंटेग्यूमेंट हो, तो केवल और केवल बस एक इंटेग्यूमेंट हो, इसको ऐसे ओव्यूल को हम Unitegmic Ovule के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? Unitegmic Ovule के नाम से जानते हैं। केवल एक इंटेग्यूमेंट प्रेजेंट है तो इसको हम यूनिटेगमिक कहते हैं। जैसे ये मोस्ट कॉमन Gymnosperms के देख, में देखने मिलता है, लेकिन Gymnosperms में भी ऑर्डर Gnitales का इसका एक्सेप्शन है। Gnitales ऑर्डर में BITEGMIC Ovule पाया जाता है। Gnitales ऑर्डर में नीटम, इफेड्रा और वेलविशिया आते हैं। BITEGMIC का मतलब जब दो इंटेग्यूमेंट, दो इंटेग्यूमेंट का मतलब इस तरीके से ये मोस्ट कॉमन हमें देखने मिलता है किसमें, Angiosperms के अंदर ये हमें मोस्ट कॉमन ओव्यूल देखने को मिलता है जब दो इंटेग्यूमेंट हो। जब दो इंटेग्यूमेंट हो तो ये मोस्ट कॉमन Angiosperms में है, आउटर इंटेग्यूमेंट, इनर इंटेग्यूमेंट और नीटल ऑर्डर में भी है। नीटल ऑर्डर अभी जो हमने बताया। Tritegmic का मतलब होता है जब तीन इंटेग्यूमेंट हो। अब तीन इंटेग्यूमेंट मतलब दो, जो थर्ड इंटेग्यूमेंट है, जैसे आपने लीची खाया है, लीची के अंदर जो फ्लैशी पार्ट होता है एरिल, वो थर्ड इंटेग्यूमेंट। आपने कैस्टर देखा है, रिसिनस, रिसिनस में जो आप बीज के ऊपर ये एक छोटा सा ऐसे पॉइंट स्ट्रक्चर देखते हैं, ये कैरंकल है कैस्टर। इसके अलावा आपने जायफल, जायफल जो जावित्री होता है, मिरिस्टिका फ्रेग्रेंस, मिरिस्टिका फ्रेग्रेंस कहते हैं, मिर्टेसी, मिर्टेसी फैमिली का होता है फ्रेग्रेंस, ठीक है। इसके अलावा एक एस्फोडेलस प्लांट होता है, एस्फोडेलस प्लांट, एस्फोडेलस प्लांट, इसमें तो मिरिस्टिका फ्रेग्रेंस, एस्फोडेलस, लीची और कैस्टर के अंदर हमें थर्ड इंटेग्यूमेंट देखने को मिलता है। तीन इंटेग्यूमेंट आप देखेंगे। Ategmic Ovule का मतलब होता है जहां पे कोई भी इंटेग्यूमेंट ही ना हो।
तो ऐसा हमें सेंटेलम के अंदर Loranthus, Loranthus partial stem parasite है, सेंटेलम जो है वो पार्शियल रूट पैरासाइट है, ठीक है, पार्शियल रूट चंदन, इसके अंदर मतलब सेंटलेसी और लोरेंथेसी फैमिली के अंदर हमें यहाँ पे देखने को मिलता है Ategmic Ovule. तो इस तरीके से आप समझेंगे कि जो ओव्यूल के लेयर होते हैं वो ओव्यूल मतलब लेयर के बेसिस पे कितने तरीके का होता है, Unitegmic, Bitegmic, Tritegmic और Ategmic. आप इसे जरूर नोट कर लीजिएगा, बहुत काम आता है। छोटे-छोटे सवाल जैसे कैस्टर से, एरिल से, कैरंकल से, और फिर इसके अलावा ये सब Ategmic Ovule वगैरह पूछ दिया जाता है, तो इसे आप जरूर याद रखिएगा, अपने नोट में नोट कर लीजिए। अगर आप किसी भी स्टेट से हैं बायोलॉजी के प्रिपरेशन करना चाहते हैं, TGT, PGT, LT, GIC, assistant professor, CUET PG examination, EMRS, NVS, KVS, आप एमपी से हो, बिहार से हो, झारखंड से हो, ठीक है, इसके अलावा उत्तराखंड से हैं, यूपी से हैं, कहीं से भी हैं, आप हमारे कोर्स से जुड़ सकते हैं, हमारे मॉक टेस्ट सीरीज से जुड़ सकते हैं। बेहतरीन मॉक टेस्ट सीरीज होती है और बेहतरीन कोर्सेस होते हैं कम प्राइस में। आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पर बात करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। Okay, bye bye, all the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।